नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल्ड इंडिया, मैं हूँ आपके साथ काविंदर चौहान, आई ये रुख कर लेते हैं उत्राखंड की खास खबरों की ओर हल्दवानी के ब्लॉक सभागार में फ्रेस वारता करते हुए ब्लॉक प्रमुख रुपा देवी ने शेत्रे युवा कल्याण अधिकारी पर गंभीर आरूप लगाया है ब्लॉक प्रमुख रूपा देवी ने बताया कि शेत्री युवा कल्याण अधिकारी से स्पष्टी करण के साथ ही इस पूरे मामले की शिकायत खेल मंत्री से की जाएगी ब्लॉक प्रमुख रूपा देवी ने आरूप लगाया है कि शेत्रिय युवा कल्याण अधिकारी राजदी पंथ अपनी मनमर्जी से काम कर रहे हैं जबकि स्थानीय चुने हुए जनप्रतिर्दी और ब्लॉक प्रमुख की भागीदारी स्पस्थ होती है बावजूद इसके सबको अंधेरे में रखकर शेत्रिय युवा कल्याण अधिकारी ने है काम किया है जिस पर कारवाही की जाएगी लालकुआ के मोटा हल्दू में गौला निकासी गेट के पास बसे मजदूरों की सैकड़ो जोपडियों में भीशड आग लग गई इस्थानीय लोगों के मताबिक लगबग 200 जोपडिया जलकर राख हो चुकी है बताया जा रहा है कि मजदूरों का जोपडियों में रखा सारा सामान जलकर राख हो चुका है घटना की जानकारी मिलने के बाद भी फायर बिगट की गाड़िया एक घंटी की देरी से पहुँची इस्थानिय लोगों ने लोकल टैंकर की मदद से आग बुझाने का प्रयास किया इधर मौके पर लालकुआ कोतवाली पुलिस के वरिष्टु प्रेरिक्षक रोहताश कुमार सागर भी मौके पर पहुँचे वहीं जानकारी मिलते ही पूर्वनगर पंचायत अध्यक्षपवन चौहान ने मौके पर पहुँचकर घंटना का जायजा लिया फिलाल आग लगने की कारोणों का पता नहीं चल सका है लगने की जैसे ही सूचना प्राप्त हुई यहां पर तुरंत हम लोगों ने अपनी फायर बिगरेट को बताया और सेंचुरी पेपर मिलकी फायर बिगरेट को भी हमने मौके पर बुलाया दोनों फाय ग्रेट मौके पर आ गई हैं अब आग बुजा दी गई है और जो अपड़ियों में जो सामान था उसमें नुक्षान हुआ है जनहानी की कोई शूचना नहीं है स्थितिन यंद्रण में आते ही वास्तों में बहुत दरदनाक है कि गरीब आदमी जिस तरह अपना गुजारा करता है जो पड़ी बना करके वो तो आजकल एक जरूरी कर दिया है सरकार ने के रजिस्टेशन सब का होना जरूरी है तब से एक रहात की बात यह होती पहले तो जानकारी नहीं होती थी कि यहां कितने आदमी काम कर रहे हैं कहां पर कर रहे हैं लेकिन आज कमसर में यह जानकारी रहती है कि इतने लोग काम करते हैं तो सरकार भी उसकी हरतरे से मदद करने का प्रियाज करती है मैंने आते ही तैसिलदार को फोन किया है सेंचरी को फोन कर दिया गया था सेंचरी की न अभी तक किसी भी तरह की कोई दिक्कत सामने नहीं आई है सभी तीर्थ पुरोहितों के हक यतावत रखे जाएंगे उनके साथ कोई छेड़ चाड नहीं की जाएगी परेटर मंत्री ने कहा कि केदारनाथ और बद्रीनाथ में तीर्थ पुरहुईतों के हकों को सुरक्षित रखा गया है इसी तरह गंगोत्री और यमनोत्री के तीर्थ पुरोईतों के हग भी सुरक्षित रखे जाएगे सरकार में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलते ही कई फैसलों में भी बड़े बदलाओ दिखाई दे रहे हैं पिछले कुछ दिनों में पूर्वी की त्रिवेन सिंग रावत सरकार के कई फैसले वर्तमान की तीरत सिंग रावत सरकार ने बदल दिये है ऐसे में गुरुवार को हुई कैबिनेट बैठक में भी कोटद्वार मेडिकल कॉलेज का मामला सामने आया जिसके लिए नए मुख्य मंतरी ने डीप्यार बनाने के निर्देश कर एक करोड रुपए सुईकरत की है आपको बताते चले पिछली त्रिवेन सिंग रावत सरकार में इसी मेडिकल कॉलेज के लिए हरक सिंग रावत ने श्रम समविदा वोट से 20 करोड रुपए कारेदाई संस्था को मेडिकल कॉलेज निर्माड के लिए दिये थे लेकिन तब त्रिवेन सिंग रावत के तेवरों के चलते कारेदाई संस्था से पूरे के पूरे 20 करोड रुपए वापस ले लिए गए पूरे मंत्र मिनल का हिर्दय शावारी हूं जिन्होंने मेरी विदान सवाथ छेतर कोड़दार में मेडिकल कॉलिज को सैधान तिक सहमत दी है और काम सुरूप करने के लिए पूरे पूरी जंपद ओ, बिजनो और जंपद के लिए स्वास से सुवज़दाओं के दिर्श्कूर्ण से एक ऐतयासिक निर्णा है और इसके लिए मैं मानिया मोदी जी, मामिस साज जी भारब सरकार का भी बहुत इरदय सावारी हूं कि माने नड़ाजी का बहुत हिर्देशावारी हूँ सीम से माफी मांगने की मांग की है चेताब नी दी यदि सीम ने माफी नहीं मांगी तो महलाएं उगरान दूलन के लिए वाद दि होंगी उसके गमबूट पहने थे गमबूट के बाद गुटनों पे गए और इस तरह के उनके जो ब्याख्यान थे अपने आप में सर्मनाक थे मैं तो मोदीजी से कहूँगा कि ऐसे मुख्यमंत्री को बनाने से अच्छा है कि आप कोई बढ़िया मुख्यमंत्री को यहां पर भेजते ताकि वो विकास की बात करता ना उनके गंबूट देखें उबभोकताओं की डिमांड के नुसार पहुँच सुनिश्चित करने के अधिकारियों को निर्देश दिये है इसके साथ ही मंत्री ने निर्देश दिये कि दुग्द से बिभिन प्रकार के ऐसे उत्पाद तयार करने जिनकी बाजार में बहुत अधिक मांग हो साथ ही बिभिन प्रकार के अधिकार फ़ादों की मांग बढ़ने के लिए उसकी ब्रांडिंग और मारकेटिंग पर बहतर कारे करने के निर्देश दिये गए टेरी और दुख-दुविकास वृभण की मैटिंग लिगई है और इस मैटिंग में किस परिकार से हम दुख-दुविकास के शेतर में काम कर सकते हैं चाहे वो उनकी समीखियों के माधarm से हो चाहे फेडरेशन के माध्यम से हो तो किस परिकार से इसका रोटवारेता है उसकी जानकरिया मिली गई हो और साथ में किस प्रिकार से हम उत्राकंड को दुग उत्पादन में हम आत्मनर्वर बना सकते हैं, उत्रिशा में भी जो है काफी चर्चाएं की गई हैं, आने वाले समय में हम दूद से संबंदित काफी सारे प्रोड़क्ट जो है वो मार्केट म संदर में हो तो ऐसे प्रोड़क्ट जो है यूनीक प्रोड़क्ट जो है वो मार्केट में आने वाले हैं, निश्यत रूप से इससे हमारी जो समीतियां है, जो फेडरिशन है उसको लाब मिलेगा और साथ साथ में जो हमारे बेरोजगार भाई भेन हैं, उनको इससे बहुत अच्छा अरोजगार जो है वो मिलने जाएगा तो फिलाल के लिए इस बुलिटिन में इतना ही, देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहेगा निउस वर्ड इंडिया के साथ, धन्यवाद